अब हमारी और हमारी पाकिस्तान की अवाम से बाहर हो गया है तो फिर भी हम ले के आते हैं हम बहुत इस तरह के बुरे भी काम करते और अच्छे भी तो गाइस इसके साथ हम यह करने हैं करने लेगे हैं आलू तो आलू हो गए हैं थोड़े सस्ते यह आलू हो गए हैं वाई सो के धाई किलो तो आज कल हम यह आलू ज़रा मुर्गी में ज्यादा डालेंगे क्यूंके मुर्गी के बगएर आलू अधूरे हैं यहां लग रहा है प्यास को तड़का तो यह देखें जी प्यास अभी हम ब्र ट्रारयोकास से बाहर हो गए है यह आजकल थोड़े से कम रेट पर भीक रहे हैं वह यानिके इसका रेट है 150 है लो गाई यहां देखते हैं यह हमने क्या त्यार कर लिया है यह देखें भाई हमने चूले से उतार के चावलों को दम लगाया है तो कभी आपने सोचा है कि चूल प्यास Morgi का हूल करने वाला है तो थोड़ी दे पता नी था के हूझ से पहले बांड सबस्कान भाए करने वाला है। यहां जाए व्यास मां प्यास कमें डिटीकर लिख़ना लोगा खुझेисс है। हमने ज्यादा काट लिया था तो इसको अब हम सेफ करके फ्रिज में रखेंगे हैलो गाइस सबसी पूरी कट गई है तो यह आकर एक आलू बड़ा रह गया है तो देखें किसी के मुह में भी बड़ा आलू चला गया तो पश्टाएगा तो यह देखें चिकन हमारा लाल हो गय हैंगे तो यह देखें भाई गी आजकल बहुत महिंगा हो गया है तो हमने तो डाल लिया ज्यादा और तू पॉइंट फाइफ का हमने कैमरा ओन कर लिया है तो यह देखें भाई मुल्गी हमारी नजदीक आ गई है यह ना कि हम कड़ाई के ऊपर अपना कैमरा रखें हम थो इसपाईगी है तो आप अज़ा थीच ज़ो दौद होता है जो दौद हो पाईगे था उमन दौद ना लिए जिना खेंगी है लिए भाई आफ यह दूक यह पाई एदेश आप मुल्गे चबहूंगें जो पंदै उन्सल जबरावी थी हेलो तो काईज ये देखें कितना अच्छा कलर आया है और अभी ये तैयार होगे ये भी ये भी रेडी होगे तो आज का खाना हमारा रेडी हो गया है और अभी हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें थैंक यू